दोस्तों, kidney stone यानी कि गुर्दे में pathri, जिन लोगों के भी गुर्दे में pathri होती है वो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, क्योंकि जो इसका दर्द जब होता है तो वो बर्दाश्त करने लायक नहीं होता है। बहुत लोगों को मैंने देखा है छटपटाते हुए, खासकर ये दर्द जो है रात में ज़्यादा देखा जाता है। जिनको pathri की शिकायत होती है, मैं उन लोगों को सिर्फ दो दवाएं बताऊंगा। इन दो दवाओं से जो pathri की प्रॉब्लम है पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। और साथ-साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा क्या कारण होते हैं pathri होने के और क्या लक्षण हैं कि आप पहचान सकते हो कि आपको pathri की प्रॉब्लम हो गई है। साथ-साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर किसी बच्चे को pathri है तो उसे कितनी मात्रा में दवा देनी होगी और किन लोगों को ये दवा नहीं देना है और कितने एमएम की pathri इन दवाओं से निकल जाएगी। ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि वीडियो आप शुरू से लेके एंड तक जरूर देखें, ताकि आप इसमें कोई भी चीज़ मिस ना कर पाओ कि ये दवा कैसे लेनी है और वो दवाएं कौन-कौन सी हैं, ये सारी जानकारी आपको मिले, ताकि आप बाद में मुझे कमेंट्स करके ये ना पूछो कि सर कैसे लेना है, क्या करना है, और मैं वीडियो में सब कुछ बता चुका होता हूँ। तो इसलिए रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर इसके क्या कारण है, क्यों ये pathri की प्रॉब्लम होती है। दोस्तों, इसके कुछ मेजर कारण है वो मैं आपको बताता हूँ। जो लोग बहुत ज़्यादा कम पानी पीते हैं उन लोगों को pathri की शिकायत ज़्यादा होती है, या फिर जो लोग बहुत ज़्यादा कैल्शियम और विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा लेते हैं, चाहे वो टैबलेट फॉर्म में हो चाहे वो बाहर के सोर्स से आ रहा हो, तो ऐसे लोगों को pathri की शिकायत जल्दी होती है। या फिर जो लोग पेशाब को बहुत देर तक होल्ड करके रखते हैं, सपोज करिए किसी को पेशाब तीन बजे दोपहर में लगा हुआ है और वो उस समय नहीं जा रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि ऑफिस की छुट्टी हो या कॉलेज की छुट्टी हो या स्कूल की छुट्टी हो तब हम जाएंगे छः बजे के आसपास, तो ऐसा ना करें। अगर आपको वॉशरूम जाना है, पेशाब लगा हुआ है, तो आप जाके करके जरूर आइए। पेशाब होल्ड करने पर भी pathri की प्रॉब्लम होती है। या फिर ऐसा खाना खाना जिसमें फॉस्फेट की मात्रा ज़्यादा होती है, जैसे कि मछली, मांस, इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा फॉस्फेट होता है, जिसकी वजह से भी pathri की शिकायत देखी जाती है। तो ये तो कुछ मेजर कारण हुए। अब मैं आपको बताता हूं कि आखिरकार क्या लक्षण होते हैं जिससे आप पहचान सकते हैं कि आपको pathri की शिकायत हो सकती है।
देखिए, जब आप पेशाब करते हो और पेशाब करने पर पेशाब में बहुत तेज जलन हो और पेशाब बहुत ज़्यादा पीला है तो समझ लीजिए कि आपको जो है pathri की शिकायत हो सकती है, या फिर आपका पेशाब रुक रुक के आए और पेशाब में दर्द बहुत ज़्यादा हो, यानी कि पेशाब के रास्ते में बहुत ज़्यादा पेन हो, तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको जो है pathri की शिकायत हो सकती है। या फिर आपके पेट में दर्द होने लगे, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, पेट में भी हो सकता है और पिछले हिस्से में भी दर्द हो सकता है, कमर वाले हिस्से में। ऐसी जगह अगर आपको लगातार पेन होता है तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको pathri की शिकायत हो सकती है। या फिर आपको ठंड लग के बुखार आने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको pathri की प्रॉब्लम हो सकती है। कई लोगों को उल्टी होने लगती है या फिर उल्टी सा जी होने लगता है, तो ऐसे लक्षण अगर आपको देखने को मिलते हैं तो आप पहचान सकते हो कि आपको pathri की प्रॉब्लम हो सकती है या फिर हो गई है। अब आपको करना क्या है, मैं आपको सिर्फ दो दवाएं बताऊंगा। इन दो दवाओं से आप अपनी pathri की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो, जिन लोगों के भी गुर्दे में pathri है। देखिए, जो इसमें पहली दवा इस्तेमाल होगी उसका नाम है Voveran S R hundred M G tablet. यह एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है और इस एक स्ट्रिप में पंद्रह टैबलेट होती हैं और इस पंद्रह टैबलेट का जो प्राइस है वो है दो सौ रुपये। इसकी एक टैबलेट आपको चौदह से पंद्रह रुपये में हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। कंपनी इसे बनाती है नोवार्टिस और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है डाइक्लोफेनाक सौ एम जी। और ये जो दवा है आपको नोट डाउन जरूर करनी है, या फिर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो ताकि आपको खरीदने में आसानी हो। इसके साथ साथ जो दूसरी दवा इस्तेमाल होगी वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट दवा है, उसको आपको समझना बहुत ज़रूरी है। उसका नाम है पोर्ट्रेट एम बी सिक्स सिरप। यह दो सौ एम एल की पैकिंग में आता है और इस दो सौ एम एल की पैकिंग का जो प्राइस है वो है दो सौ चौवालीस रुपये, यानी two hundred forty four rupees only. Company इसे बनाती है इंटास फार्मास्यूटिकल्स और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है potassium citrate, magnesium citrate and vitamin B six. इन तीन दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये जो दवा है आपको हर मेडिकल स्टोर पे बिना प्रिस्क्रिप्शन के आसानी से मिल जाएगा। आप इसे नोट डाउन जरूर कर लें या फिर स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो ताकि आपको इसे भी खरीदने में आसानी हो। ये दोनों दवा आपको लेके आना है। अब मैं आपको बताता हूँ इन दवाओं को लेना कैसे है। देखिए, लेना बहुत ही सिंपल तरीके से, बस आपको समझना बहुत जरूरी है। जो Voveran S R hundred M G tablet है, जब भी आपके पेट में दर्द होता है या पेशाब में बहुत तेज दर्द होता है तो ऐसी कंडीशन में आपको एक टैबलेट लेनी है सिर्फ, और इसे लगातार नहीं लेना है। अगर दिक्कत ज़्यादा है तो आप सुबह शाम के हिसाब से ले सकते हो, एक से दो दिन, नहीं तो जब दर्द हो तभी इसे लेना है। अब जो पोर्ट्रेट एम बी सिक्स सिरप है उसको कैसे लेना है, उसको लेना है आपको सौ से डेढ़ सौ एम एल पानी लेना है, यानी कि एक गिलास से थोड़ा सा कम पानी लेना है, आधे गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा, और उसमें ये जो दवा है उसे डालना है दस से पंद्रह एम एल मिलाना है। सुबह, दोपहर और रात तीनों टाइम आपको लेना है।
अब मैं आपको बता दूं कि अगर आपको बच्चों को देना है तो बच्चों को कैसे दोगे। देखिए, जिन बच्चों की उम्र आठ साल से चौदह साल के बीच है उन बच्चों को आपको Voveran S R hundred M G tablet की आधी टैबलेट देनी है। जब भी दर्द होता है उन्हें पानी के साथ दे सकते हो। और जो पोर्ट्रेट एम बी सिक्स सिरप है उसको आपको देना है सत्तर से सौ एम एल पानी, यानी कि आप आधा गिलास पानी दे सकते हो। उसके अंदर आपको ये जो दवा है पाँच से सात एम एल डालना है, मिलाना है सही से दवा को, और सुबह, दोपहर और रात तीनों टाइम बच्चों को देना है। इस तरीके से ये दवा जो है कंटिन्यू सात दिन तक तो लेनी ही लेनी है। सात दिन में काफ़ी हद तक आपकी जो pathri है गल के निकल जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये दवा कब तक यूज़ करना होगा। जब तक आपकी pathri पूरी तरीके से गल ना जाए तब तक इसे आप यूज़ करते रहें। कम से कम पंद्रह बीस दिन तक हो सकता है लग जाए इसमें पूरी तरीके से गलने में। और आपको एक बात और नोट कर लेनी चाहिए, जिन लोगों को भी pathri की शिकायत है उन्हें पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, और जब भी पेशाब जाना हो तो जब पेशाब तेज़ लगे तभी जाना है, और पेशाब जो है बैठ के करना है, खड़े होके ना करें, pathri जो है गल के निकल जाएगी। अब हम जानते हैं ये जो दवा है वो कितने एम एम की pathri निकाल सकती है। तो मैं आपको बता दूं कि चार से पाँच एम एम तक की pathri को निकाल देगा, उससे ऊपर की pathri चांस कम है निकलने की। अगर छः एम एम तक है तो आप इसे ट्राई जरूर करिए, क्या पता निकल जाए। अब हम जानते हैं कि ये दवा किन्हें नहीं देना है। जो महिला प्रेग्नेंट है उन्हें ये दवा नहीं देनी है, और जिनकी उम्र सात साल से कम है उन्हें भी ये दवा नहीं देनी है। अगर आप देना चाहते हो तो आप एक बार डॉक्टर से सलाह जरूर लें, जो आपके नज़दीकी डॉक्टर हों, उसके बाद ही दें, अपनी मर्जी से बिल्कुल भी ना दें। अब हम जानते हैं कि इस दवा के क्या साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, कुछ खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं, वही नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट। जब आप दवा को लेते हो और आपको चक्कर आने लगे तो समझ लीजिए कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको घबराहट महसूस होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपके शरीर पे चकते रैशेज पड़ने लगते हैं तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। कई लोगों को बहुत ज़्यादा उल्टी और दस्त होने लगता है, तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि उन्हें ये सूट नहीं हो रहा है। और जब ये दवा सूट ना हो तो फ़ौरन इस दवा को रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। कोई भी दवा यूज़ करने से पहले एक बार नज़दीकी डॉक्टर की सलाह जरूर लें। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.